आज हम लोग फीमेल reproductive system की बात करेंगे cockroach में। तो female reproductive system of the cockroach. तो देखिए डायग्राम के थ्रू बताती हूँ मैं आपको। मतलब cockroach है फीमेल है ना, उसका मैं ये अबडोम ओनली अबडोमेन वाला जो पार्ट है ना वो बना रही हूँ, जिसमें टेन सेगमेंट होते हैं। और ये हो गई जेनाइटल पाउच। तो जेनाइटल पाउच आप लोगों को पता है सेगमेंट सेवन, एट और नाइन है ना, इसकी बात अपन पहले ही कर चुके। ये सेगमेंट जिसको ये वाला जो सेवन वाला जो सेगमेंट होता है बोट शेप सेगमेंट होता है, ये वाली बात तो अपन लोग पहले कर चुके हैं, लेकिन फिर भी बता दूं जेनाइटल पाउच है ये कौन से सेगमेंट है, सेवन एट नाइन वाले सेगमेंट है। अब देखो ये जो इसके अबडोमेन वाला टू से सिक्स सेगमेंट, यानी टू से सिक्स जो सेगमेंट है यहाँ पर प्रेजेंट होती है ओवेरी, है ना, इस टाइप से इधर भी दोनों सिक्स टू एट सेगमेंट क्या प्रेजेंट है, यानी वन पेयर ओवेरी प्रेजेंट है। तो यहाँ मैं लिख दूं फर्स्ट ऑर्गन क्या लिख दूं, ओवेरी। फर्स्ट नोट क्या हो गया, प्रेजेंट अब in two to six segment of abdomen, याद रह जाएगी। ये याद रखना कि ओवेरी कितने पेयर है, वन पेयर है। कौन कौन से सेगमेंट में है, टू से सिक्स सेगमेंट है अबडोमेन के। अब ये जो ओवेरी है, इस ओवेरी के अंदर ऐसे ऐसे छोटे छोटे चैम्बर्स बने हुए eight, one two three four five six seven और एट, समझ में आ गई, एट चेम्बर है। ऐसे इधर भी one two three four five six seven और एट, यहाँ पर भी ऐसे एट चेम्बर बने हुए। तो ओवेरी के अंदर eight, each ovary, each ovary में एट क्या प्रेजेंट होती है, ओवरल्यूज। ये लो, कित-, एक ओवेरी में कितनी होती है, आठ, तो दोनों ओवेरी में टोटल कितनी हो गई, सोलह, क्या हो गए, ओवरल्यूस हो गए, है ना। ये देखो ये ओवर, ओवरल्यूस। अब देखो ये जो ओवरल्यूस है ना, मतलब एक, एक ओवरल्यूस, वन ओवरल्यूस जो है वो वन ओवा प्रोड्यूस करती है। अब ओवा आपको पता है फीमेल गैमेट, ओवा क्या होते हैं, फीमेल गैमेट, मतलब हैप्लोइड फॉर्म, इस टाइप से ऐसे हैप्लोइड फॉर्म, ठीक है। ईच ओवेरी, तो टोटल कितने ओवा हो गए, टोटल ओवा तो टोटल हो गए सिक्सटीन, मतलब आठ इधर से आठ इधर से। इतनी बात समझ में, ओवेरी कितनी बात याद रखनी है, ओवेरी वन पेयर है, है ना, वन पेयर अब्डोमेन के टू से सिक्स सेगमेंट में है, इसमें एट ओवरल्यूज प्रेजेंट है, तो एट और एट सिक्सटीन ओवरल्यूज हो गए टोटल। ईच ओवेरी में एट है। फिर one ovules produce the one ova, तो यहाँ से आठ हुआ, यहाँ से आठ हुआ, टोटल कितने हुआ हो गए, सिक्सटीन हुआ। ओवेरी की बात खत्म। अब आगे आओ, यहाँ से दो, both the ovary arise a tube, यहाँ से एक ट्यूब अराइज हुई, ये जो ट्यूब अराइज हुई ना, this tube is known as the oviduct. दोनों जाकर के एक जगह एक साथ खुली ऐसे, है ना, और ये आकर के खुल गई जेनाइटल पाउच में। समझ में आ, मतलब जेनाइटल पाउच के दो हिस्से बना लो आप चाहो तो, कौन से में, एंटीरियर वाले, यानी कि टू ओविडक्ट है, one pair open in a common duct, this common duct is no, या तो इसे क्या बोल दो कॉमन डक्ट, या आप इसे क्या बोलोगे वेजाइना, कॉमन डक्ट या वेजाइना। अब vagina situated in the seventh segment, vagina किस सेगमेंट में, सेवंथ सेगमेंट में। We had the vagina open in the genital pouch, ये वेजाइना आई और ये जेनाइटल पाउच, तो इसे अपन क्या बोलते हैं, गोनोफोर। जहाँ वेजाइना ओपन होती है, जेनाइटल पाउच है, यानी कि वेजाइना है open in genital pouch, this is known as the gonopore. ये बात हमारी पहले हो चुकी, फर्स्ट या सेकंड वीडियो जब मैं अब्डोमेन के सेगमेंट पढ़ा रही थी तब मैंने बात गोनोपोर बोल दिया, इतनी बात क्लियर हुई। अब सुनो, एक मिनट है ना, एक मिनट एक मिनट, ठीक है। अब सुनो, यहाँ पर है ना, यहाँ पर एक मिनट क्लियर नहीं हो रहा ना, सुनो अब हो गया। यहाँ पर है ना ऐसे ऐसे एक छोटी लोब और एक बड़ी लोब पड़ी है, कौन से सेगमेंट में, सेवन वाले सेग, सॉरी सिक्स वाले सेगमेंट में एक है ना बड़ी लोब पड़ी है और एक छोटी लोब है ऐसे, है ना। This is known as the spermatheca, है ना, ऐसे एक ऐसे और एक ऐसे, जो आकर के कहाँ खुलेगी, यही खुलेगी, है ना, जेनाइटल पाउच में। तो this form is the spermatheca, spermatheca situated in the sixth segment. याद रखना वेजाइना है सेवंथ सेगमेंट, ये थोड़ी सी ऊपर है सिक्स सेगमेंट है।
अब क्या काम है स्पर्म थीका का? आपको याद होगा तो मैंने कहा था कि जो मेल है, वो एक ऐसे पाउच बनाता है जिसके अंदर बहुत सारे स्पर्म होते हैं, है ना, ऐसे थ्री लेयर, इसको अपन ने स्पर्मेटोफोर बोला था, स्पर्मेटोफोर। तो ये क्या करती है, ये जो स्पर्म है ना, स्पर्म, इसको स्टोरेज करने का काम करती है, टू स्टोरेज द स्पर्म. यानी यहाँ पर याद रखना, स्पर्म थीका ये फीमेल का पार्ट है, स्पर्म थीका फीमेल का पार्ट है जो स्पर्म को क्या करता है, स्टोर करता है। मतलब ये मत कह देना कि स्पर्म, जैसे तुम लोग सोचो स्पर्म थीका है तो ये मेल का हो गया, नहीं, स्पर्म थीका फीमेल का पार्ट है, यहाँ पर ऐसे ऐसे है ना, जो स्पर्म को क्या करता है, स्टोर करता है। और ये, ये भी कहाँ ओपन हो रहा है आकर के, ये लो, यह ओपन हो रहा है, ये भी आकर के जेनाइटल पाउच में। तो जेनाइटल पाउच में, ठीक है, इतनी बात समझ में आई। अब सुनो, यहाँ पर है ना, यहाँ पर ऐसे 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 ब्रांचेस पड़ी है और वो ब्रांचेस यहाँ की खुल रही है ऐसे, ये ग्लैंड है, है ना, क्या नाम है इसका, कोलेटरल ग्लैंड। थोड़ा सा पास करके दिखाऊं, कोलेटरल ग्लैंड कितनी है, वन पेयर है और open in the genital pouch. कहाँ खुल रही है, जेनाइटल पाउच में खुल रही है। तो देखो जैसे अगर मैं ना, हाँ, एक बार इसे में ना, कोलेटरल ग्लैंड है जो, कोलेटरल ग्लैंड कितनी है, वन पेयर है, कहाँ ओपन होती है, इन जेनाइटल पाउच। यहाँ को देखो खुल रही। अब देखो कोलेटरल ग्लैंड है ना, ये कुछ सिक्रेट करती है, वो जो सिक्रीशन है ना वो एक पाउच बनाएगा ऐसे, यहाँ पर एक ऐसे ऐसे बैग बना लेगा। ये जो बैग बना है ना, इस बैग को बोलते हैं ऊथीका, जिसमें ओवम और स्पर्म का क्या होगा, फर्टिलाइजेशन। तो ऊथीका का फॉर्मेशन कौन कर रहा है, Secretion of collateral gland. Ootheca क्या है, एक पाउच है, है ना, जहां से देखो स्पर्म थीका से यहाँ क्या आ जाएंगे स्पर्म, और ये जो वे, वेजाइना से यहाँ क्या आ जाएंगे, ओवम आ जाएंगे, जिसके ऊपर अलग से डायग्राम बना के बात बताऊंगी। देखो जेनाइटल पाउच है, सुनो एक बार वापस से अच्छे से बताऊं ना, ये मानो ये जेनाइटल पाउच है, ये लो, इस जेनाइटल पाउच में ऊपर वाला हिस्सा तो हो गया एंटीरियर पार्ट, जिसमें क्या क्या ओपन हुआ, वेजाइना यानी गोनोपोर एक, जिसमें एक क्या ओपन हो रही है, स्पर्म थीका स्पर्म थीका ओपन हो रही है। और एंटीरियर में और क्या ओपन हो रहा है? कोलेटरल ग्लैंड ओपन हो रही है। बात समझ में आ गई नहीं थी कि जेनाइटल पाउच का जो एंटीरियर पार्ट है, जो सेवन एट नाइन पूरी जेनाइटल पाउच बनी है सेवन एट नाइन सेगमेंट से मिलके, जो एंटीरियर पार्ट है उसमें क्या क्या ओपन हो रहा है है ना? इसका जो एंटीरियर पार्ट है उसमें गोनोपोर मतलब वेजाइना, कोलेटरल ग्लैंड और स्पर्म थीका, ये पार्ट ओपन हो रहे हैं, ठीक है। इसका जो पोस्टीरियर वाला हिस्सा है ना, नीचे वाला, मतलब यहाँ, या ऐसे ऐसे काइटिन की बनी हुई प्लेट है, chitin plate, this chitin plate is known as the gonapophysis. उस काइटिन प्लेट को क्या बोलोगे? गोनोफाइसिस बोलोगे। और गोनोफाइसिस के साथ साथ में इसको बोल सकते हैं वेस्टिबुलम। क्या बोल सकते हैं इसको? वेस्टिबुलम भी बोल सकते हैं। इतनी बात क्लियर हुई क्या? देखो आपको क्या क्या बताना है, है ना। ओवेरी है वन पेयर, क्या प्रेजेंट है? ओवरीज प्रेजेंट है, है ना, जो ओवम बनते हैं। फिर ये हो गई ओविडक्ट। ओविडक्ट कॉमन एक साथ क्या बोलते हैं? कॉमन ओविडक्ट या वेजाइना। वेजाइना की ओपनिंग का होती है? जेनाइटल पाउच के अंदर होती है, ठीक है। सिक्स जो सेगमेंट है वहां पर दो लोब पड़ी है जिनको बोलते हैं स्पर्म थीका, जो स्पर्म को स्टोर करती है। फिर क्या है? कोलेटरल ग्लैंड है। कोलेटरल ग्लैंड का जो सिक्रीशन है वो क्या बनाता है? ऊथीका बनाता है, जिसमें स्पर्म और ओवम का फर्टिलाइजेशन होता है। इतनी बात क्लियर हो गई क्या? अब सुनो मेरी बात, है ना। यहाँ देखो पूरी प्रोसेस बताऊं अब, मतलब ये तो अपन इसके ऑर्गन्स की बात कर ली, समझ में आ गई ना सारे, और किस ऑर्गन का क्या क्या काम है। अब अपन बात करते हैं इसमें कोपुलेशन की, कि इसमें कोपुलेशन की प्रोसेस किस टाइप से होती है। तो सुनो कोपुलेशन की प्रोसेस कैसे होगी। स्पर्म थीका सिक्स सेगमेंट में बता दी, चलो ठीक है। वेजाइना है सेवंथ सेगमेंट में, याद कर लेना। अब मेल और फी, फीमेल कॉकरोच है, उनमें कोपुलेशन होता है। आपको पता है कि दोनों का जो पोस्टीरियर पार्ट है ना, है ना, वहाँ की जो गोनोफाइसिस है, ये दोनों अटैच होगी गोनोफाइसिस। जो एनल स्टाइल है वो किसको खोलेगा? स्पर्म थीका की ओपनिंग को खोलेगा। देखो यहाँ पर है ना, यहाँ पे ऐसे ऐसे है ना, ऐसे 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 ही आई और ये वेजाइना यहाँ खुल गई। खुल गई ना मतलब मैंने ज़्यादा खोल दी, तुम लोग ध्यान रखना, ऐसे वेजाइना खुलेगी। ये लो, ये वेजाइना खुल गई यहाँ, है ना। यहाँ से यहाँ से ऐसे ऐसे स्पर्म थीका है है ना, ये ऐसे ऐसे स्पर्म थीका खुल गई यहाँ, खुल गई ना। फीमेल के जेनाइटल पाउच में यहाँ पर ऐसे कोलेटरल ग्लैंड खुल रही है। अब यहाँ पर जो गोनोफाइसिस प्रेजेंट है ना, ये गोनोफाइसिस और मेल के गोनोफाइसिस आपस में टच करेंगे। मतलब पॉपुलेशन के समय जो मेल और फीमेल cockroach है ना, इसका जो फेशियल पार्ट है वो एक दूसरे के अपोजिट होता है। अब क्या हुआ, अच्छा दूसरी बात आप ये ध्यान में रखोगे कि जो पॉपुलेशन के समय जो मेल है ना, वो फीरोमोन्स सिक्रेट करता है, मतलब एक हार्म हार्मोनल एंजाइम, हार्मोनल सबस्टेंस है ये फीरोमोन्स। इसकी स्मेल की वजह से फीमेल है ना, वो इसकी तरफ क्या होती है, अट्रैक्ट हो जाती है। अब क्या हुआ, दोनों के गोनोफाइसिस टच किए, है ना, जुड़ गए, मैं मतलब एक दूसरे से बिल्कुल क्लोजली जुड़ गए ताकि एक दूसरे से अलग नहीं हो जाए, पैक हो गए दोनों। एनल स्टाइल है वो किसको खोलेगा, किसको खोल रहा है, इसको। स्पर्म थीका के अंदर क्या छोड़ देता है, स्पर्म। मतलब वो क्या फेंकता है, इसका जेनाइटल पाउच में वो क्या फेंकेगा, पूरा बंडल फेंकेगा जेनाइटल पाउच में, पूरा का पूरा ये जो स्पर्मेटोफोर वाला जो बंडल बना, ऐसे ऐसे बंडल फेंकेगा वो, है ना, खूब सारे बंडल फेंक देगा। फिर क्या होगा, वो जो बंडल है ना, इसकी वॉल टूट जाएगी और वॉल के टूटने से जो स्पर्म है ना, वो जाके कहाँ कलेक्ट हो, कलेक्ट हो गए, स्पर्म थीका में। ये पड़े हैं जब तक इसके अंदर ओवम नहीं आ जाते। अब सुनो, स्पर्म या स्पर्म स्टोर हो गए, मतलब मेल का काम खत्म, वो फ्री है, उसे कोई लेना देना नहीं। अब क्या हुआ कि जैसे इसमें स्पर्म आए, है ना, ये कोलेटरल ग्लैंड है ना, इन्होंने कैसे पाउच बना ली, ऐसे ऐसे अपना सिक्रीशन दिया, उस सिक्रीशन से एक पाउच बन गई ये जो, ठीक है। अब क्या हुआ, इधर से ये देखो, यहाँ से ओवम बन गए ना, यहाँ से ओवम आए आठ यानी सोलह ना, तो ऐसे ऐसे अरेंज हो गए, एक दो ऐसे आठ आठ, ठीक है, इस पाउच के अंदर ऐसे ऐसे आठ आठ, मतलब आठ एक साइड आठ एक साइड। इसी पाउच के अंदर अब क्या आ जाएँगे, मतलब ओवम आने के बाद में यहाँ क्या आएँगे, स्पर्म थीका से कौन आ गए, स्पर्म आ गए, और इनका यहाँ पर क्या हो गया, इस पाउच में फर्टिलाइजेशन हो गया। मतलब कोलेटरल ग्लैंड एक पाउच बनाएगी, जिस पाउच में मेल गैमेट और फीमेल गैमेट का फर्टिलाइजेशन होगा, उसको बोलते हैं ऊथीका।
क्या बोलेंगे? ऊथीका बोलेंगे। अब क्या हुआ, जैसे फर्टिलाइजेशन हुआ है ना, फर्टिलाइजेशन होने के बाद में जो फीमेल cockroach है वो अपना जो आउटर जेनाइटल्स होगा, जिसको अपन ऊथिकल चैम्बर बोलेंगे, ऊथिका को बॉडी से रिलीज कर देगी, है ना। ऊथिका को ये बॉडी से क्या कर देगी, रिलीज कर देगी। ऐसे ऐसे बंद हो गया ये ऊथिका वाला हिस्सा, इस टाइप से ये लो ऊथिका बंद हो गया ये। इस ऊथिका में क्या है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, एक दो तीन चार, है ना। ऐसे ऐसे क्या पड़े, फर्टिलाइज्ड एग पड़े हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, है ना, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ। इसको इसने यानी किसी भी मॉइस्ट जगह पर, ह्यूमिडिटी मॉइस्ट है ना, एक प्रोटेक्टेड पार्ट पर इसने इसको यहाँ से क्या कर दिया, डिस्चार्ज कर दिया। मतलब एक ऊथिका के अंदर कितने फर्टिलाइज्ड एग है, सोलह फर्टिलाइज्ड एग है, जो आठ आठ की कतार में लगे हुए हैं, लाइन में लगे हुए हैं। एनसीईआरटी के जो बुक है वो क्या कह रही है, चौदह से सोलह एग्स होते हैं। तो दोनों ही बात सही है। अगर ऑप्शन में चौदह से सोलह एग आए तो ये वाला करना है, अगर सीधे सीधे आए तो सोलह वाला करना है। ऐसे पूछे ना कि एक लाइन में कितने फर्टिलाइज्ड एग है तो क्या कहोगे, एट फर्टिलाइज्ड एग्स होते हैं। अगर ऑप्शन में सात से आठ है तो सात से आठ वाली बात करोगे। अब फीमेल cockroach है, एक टाइम में कितने ऊथिका, ये ऊथिका है ना, ऊथिका कैसे बना वो बात हो ही गई। कितने ऊथिका एक टाइम में कितने ऊथिका रिलीज करती है, तो नौ से दस ऊथिका रिलीज करती है अपनी बॉडी से। एक टाइम में कितने ऊथिका रिलीज करेगी, नौ से दस ऊथिका क्या करेगी, रिलीज करेगी अपनी बॉडी से। तुम्हारी एनसीईआरटी की बुक में इसकी लेंथ भी दे रखी है एट मिलीमीटर, एट मिलीमीटर। यहाँ तक क्लियर हो गया, कोई दिक्कत नहीं यहाँ तक। मतलब कोलेटरल ग्लैंड आती है, उसका सिक्रीशन है, वो एक पाउच बनाता है, है ना। उस पाउच में के अंदर मेल और फीमेल गैमेट का फर्टिलाइजेशन होता है, मतलब यहाँ से स्पर्म आएँगे और वेजाइना के थ्रू क्या आ जाएँगे, ओवम आ जाएँगे, फर्टिलाइजेशन हो जिसको ऊथिका कहते हैं। ऊथिका को बॉडी से रिलीज कर दिया जाता है। ऊथिका में लगभग चौदह से सोलह फर्टिलाइज्ड एग होते हैं, है ना। और एक बार में कितने ऊथिका रिलीज करती है, नौ से दस ऊथिका रिलीज करती है। अब ये जो अब ठीक है, अब उसके बाद में अपन बात करेंगे डेवलपमेंट की।
किसकी बात करें तो याद रखना इसका जो डेवलपमेंट है ना, उसको बोलते हैं इनकम्प्लीट डेवलपमेंट, इनकम्प्लीट डेवलपमेंट मतलब है ना, सॉरी, और या क्या कहते हैं इनकम्प्लीट मेटामॉर्फोसिस। अगर लार्वा बनता ना तब तो बोलते कंप्लीट मेटामॉर्फोसिस, यानी लार्वा से अगर एडल्ट बनता है ना, लार्वा से एडल्ट बनता है तब तो बोलते हैं कंप्लीट मेटामॉर्फोसिस। अब इसमें लार्वा नहीं बनता तो अपन क्या बोलेंगे, नहीं मेटामॉर्फोसिस तो हो रहा है लेकिन लार्वा नहीं बन रहा तो बोलते हैं इनकम्प्लीट मेटामॉर्फोसिस। देखो ये फर्टिलाइज्ड एग्स है, इन फर्टिलाइज्ड एग से लार्वा नहीं बना, इनकम्प्लीट फॉर्म बनी जिसको बोलते हैं निफ, मतलब डेवलपमेंट समझा रही हूँ, क्या बोलते हैं, निफ बोलते हैं, ठीक है। ये जो निफ है ना, ये आगे जाके किसमें बदलेगा, एडल्ट में, जिसके एडल्ट को बोलते हैं इमेगो। क्या बोलते हैं, इमेगो। निप से एडल्ट में बदलेगा तो इसमें मोल्टिंग कितनी बार होगी, तेरह बार मोल्टिंग होगी। ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है। जब cockroach निप से एडल्ट में चेंज होता है तो मोल्टिंग कितनी बार होगी, तेरह, थर्टीन टाइम मोल्टिंग होगी, है ना। मोल्टिंग, मोल्टिंग का मतलब ये होता है एक्सक्रेट the outer covering, मतलब अपनी जो बॉडी है ना, बॉडी इसके आउटर भाग को नीचे हटा, ये हटा देता है, है ना। इसकी स्किन जो होती है ना, ये मान के चलो आउटर जो स्किन है उसको हटाना या रिलीज करना क्या होता है, मोल्टिंग करना होता है। तो इसमें मोल्टिंग कितनी बार होती है, थर्टीन टाइम क्या होती है इसके अंदर मोल्टिंग होती है। कितने टाइम होगी मोल्टिंग, थर्टीन टाइम इसके अंदर क्या हो जाएगी, मोल्टिंग हो जाएगी। तो आप ये लोग बात, तो मैं पेज चेंज कर रही हूँ, फिर इसके बाद मैं अच्छे से बताती हूँ ना इस पेज पर। सुनो, डेवलपमेंट की बात कर रहे हैं, किसकी बात करें अपन, डेवलपमेंट की। क्या हुआ, फर्टिलाइज्ड एग्स है, फर्टिलाइज्ड एग से क्या बनेगा, निफ। देखो निफ और एडल्ट दोनों एक जैसे ही होते हैं, जिसको अपन इमेगो बोलते हैं देखने में। साइज में अंतर होता है बस, इसकी साइज छोटी होती है, इसकी साइज पे विंग्स नहीं होते, मतलब एक तो गोनाड्स नहीं होते और दूसरे इसके अंदर क्या नहीं होते, विंग्स नहीं होते। ये दो चीज़ नहीं होती, जबकि एडल्ट में गोनाड्स भी होती है और विंग्स भी होते हैं। ये डिफरेंस है, मतलब दिखने में एक जैसे ही हैं, मतलब ये साइज में बड़ा है, ये साइज में छोटा है। और क्या आप डिफरेंस देख सकते हो, निफ में गोनाड्स और विंग्स नहीं मिलेंगे आपको, विंग्स उड़ नहीं सकते, जबकि इसमें गोनाड्स भी होते हैं और विंग्स भी होते, उड़ सकते। इसमें विंग्स तो नहीं होते, लेकिन क्या होते हैं, विंग्स पैड्स होते हैं। मतलब पहले वाले में धीरे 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 डेवलपमेंट, जैसे क्योंकि मैंने क्या कहा, निफ है, ये अपनी स्किन को कितनी बार रिमूव करेगा, तेरह बार रिमूव करेगा, मतलब मोल्टिंग कितनी बार होगी, मोल्टिंग कितनी बार होगी, थर्टीन टाइम मोल्टिंग होगी ना, तब जाके एडल्ट बनेगा। तो मान के चलो जैसे इलेवन, इलेवन के समय, ट्वेल्व के समय विंग्स पैड बन जाते हैं, विंग्स नहीं बनते, वो हिस्से बने। देखो पहले वाले में तो मतलब ही नहीं हिस्से बना, फिर दो बार मोल्टिंग हुई, तीन बार हुई, चार बार हुई, ऐसे कि दस ग्यारह बार जब मोल्टिंग हो जाती है ना, तो क्या बन जाते हैं, विंग्स पैड्स बन जाते हैं। मतलब हमें पता चल जाता है कि अब इसके विंग्स बनने वाले हैं, विंग्स नहीं है, विंग्स बनाने वाली स्ट्रक्चर बन जाती है, है ना। फिर क्या बन जाते हैं, विंग्स बन जाते हैं। जब विंग्स बन जाएँगे तो उसको क्या बोलेंगे, एडल्ट बोलेंगे। आप ये कह सकते हो कि जो विंग्स पैड है ना, वो जो एडल्ट नहीं है, उससे पहले टू निफल, मतलब एक से लेकर के, है ना, थर्टीन तक चलेगा ना, तो मान के चलो इलेवन वाले निफल में, before eight, before the, uh, eleven निफल, before, sorry sorry sorry, मतलब थर्टीन है ना, थर्टीन स्टेज से पहले, मतलब थर्टीन में तो ना एडल्ट हो ही जाएगा। तो आप इलेवन निफल स्टेज मान के चलो, या टेन या इलेवन निफल जो स्टेज है उसके अंदर क्या बन जाते हैं, विंग्स पैड्स बन जाते हैं, ताकि वो आगे जाकर क्या बना सकते हैं, विंग्स बना सकते हैं। अच्छा सुनो, अब आपके समझ की मोल्टिंग आप किसे कह रहे हो, सुनो जैसे मान के चलो ये ऐसे ऐसे एक छोटा सा cockroach है ना, इसके सेगमेंट, ये एब्डोमेन वाला, ऐसे ऐसे सुनो है ना, बेचारा ऐसा छोटा सा ही है, ऐसे छोटा सा है। अब देखो इसकी स्किन है, अब इसकी साइज बढ़ेगी तो बाहरी जो स्किन है वो टूटेगी नहीं क्या, है ना। पहले छोटा सा था, फिर ऐसे अपनी साइज बढ़ा रहा है तो बाहर की स्किन टूट गई, तो उसे बोलते हैं मोल्टिंग होना। फिर वो थोड़ा सा और बढ़ा तो इसकी स्किन ऐसे ऐसे बढ़ा, तो स्किन नहीं आती जा रही है, टूटती जा रही है, नहीं आती जा रही है, टूटती जा रही है। तो कितनी बार होगा ऐसा, थ्री टाइम। मोल्टिंग कितनी बार हुई, थर्टीन टाइम। ये पहला क्वेश्चन तो ये रहा। विंग्स पैड किस में होते हैं, निफल्स, निफ में होते हैं, निफल स्टेज में होते हैं, ना कि एडल्ट, क्यों एडल्ट में तो विंग्स ही बन गए। दूसरा क्वेश्चन ये रहा।
ठीक है, फिर उसके बाद में ना निम्फ से एडल्ट का बनना या लार्वा से एडल्ट का बनना मेटामॉर्फोसिस है ना, इसमें मोल्टिंग हो रही है, लेकिन इसे अपन कंप्लीट मेटामॉर्फोसिस नहीं बोलते, इनकम्प्लीट मेटामॉर्फोसिस बोलते, क्योंकि यहाँ पे लार्वा नहीं है, यहाँ पे निम्फ बना है जो एडल्ट के जैसा ही होता है। दूसरी बात, निम्फ से एडल्ट बनने में कितना कम से कम एक साल लगते हैं, वन ईयर। कितना टाइम लगेगा? वन ईयर लगेगा निम्फ से एडल्ट बनने में। तो आपका एक क्वेश्चन ये रहा यहाँ पर, ठीक है। विंग्स पैड्स क्या है, कितनी मोल्टिंग कितनी बार होती है कॉकरोच में, ये वाली बात आपको ध्यान रखनी है। थर्टीन टाइम मोल्टिंग होती है कॉकरोच में। देखो एस डेवलपमेंट में एक साल लगा ना, तो आप इसे क्या कह सकते हो, ग्रेजुअल मेटामॉर्फोसिस कह सकते हो ना, ग्रेजुअल मेटामॉर्फोसिस या इनकम्प्लीट मेटामॉर्फोसिस आप कह सकते हो। अब देखो ये बात आपके समझ में आ गई ना, इसका डेवलपमेंट किस टाइप का होता है, इनकम्प्लीट मेटामॉर्फोसिस होती है, निप से एडल्ट बनते हैं, कितनी बार मोल्टिंग हुई, थर्टीन टाइम मोल्टिंग हुई, निफ और एडल्ट में क्या डिफरेंस है, ये बात मैंने आपको बता दी। विंग्स पैड का मतलब विंग्स नहीं है, ये आपको ध्यान रखनी होगी, मतलब विंग्स के जैसी स्ट्रक्चर बनने लगती है। अब फीमेल का जो डायग्राम है मैं आपको एनसीईआरटी वाली बुक से दिखा देती हूँ एक बार, तो आप देखो, है ना, ये जो डायग्राम मैंने बनाया है ना, ये वाला जो समझा, ये बात मैं एनसीईआरटी वाली बुक में दिखा देती हूँ आपको, एक मिनट रुकिएगा, है ना, देखो एक मिनट, है ना, देखो ये रहा, है ना, देखो वन पेयर ओवेरी है ना, इसमें देखो ये क्या बने, इनको क्या बोलते, ओवेल्यूज बोलते हैं। तो आठ ये रहे, आठ ये रहे, सोलह हो गए। ये कहाँ के खुलते, ओविडक्ट, ठीक है, ओविडक्ट ये जो येलो कलर वाली है इसे कॉमन ओविडक्ट या क्या कहते हैं, वेजाइना। इतनी बात समझ में आई, ये क्या होगी, वेजाइना। फिर देखो ये ये वाला जो हिस्सा है इसे आप क्या कहोगे, जेनाइटल पाउच कहोगे। तो जेनाइटल पाउच में कौन खुल रही है, वेजाइना खुल रही है आकर के जेनाइटल पाउच में। सिक्स सेगमेंट के अंदर देखो ये वाली जो लोब बनी है ना दो, एक ये रही एक ये रही, ये होती है स्पर्म थीका। तो स्पर्म थीका भी कहाँ खुल रही है आकर के, जेनाइटल पाउच में। साइड में ये देखो कोलेटरल ग्लैंड है, कोलेटरल ग्लैंड यहाँ खुल रही है आकर के, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं। कोलेटरल ग्लैंड का जो सिक्रीशन है वो एक बैक फॉर्म बनाएगा, ऐसे ऐसे आधी खुली ताकि ऊपर से, है ना, ऐसे ऐसे बैक फॉर्म बनाएगा, जिसमें स्पर्म थीका में जो स्टोर स्पर्म है वो आ जाएँगे और वेजाइना के थ्रू क्या आ जाएँगे उसके अंदर, एग्स आ सॉरी ओवा आ जाएँगे, उनका फर्टिलाइजेशन हो जाएगा और पूरी वो पैक हो जाएगा वापस से, और पैक वाला जो पार्ट है उसको यहाँ से बाहर निकाल दिया जाएगा बॉडी से। इतनी बात क्लियर हो गई ना। अच्छा यहाँ पर देखो, जैसे मतलब यहाँ ये देखो, ये रही प्लेट, जिसको गोनोफाइसिस बोलती हूँ ना मैं, प्लेट, ये रही गोनोफाइसिस, मतलब मेल और फीमेल की दोनों गोनोफाइसिस आपस में जुड़ जाएगी, है ना। ये वाला हिस्सा खुलेगा, है ना, वो एनल स्टाइल था ना मेल का, वो इसको खोल, है ना, इसमें डिस्चार्ज, मतलब किसको डिस्चार्ज कर देगा, स्पर्म थी, स्पर्मेटोफोर। सुनो, अब स्पर्मेटोफोर को फेंक दिया इस जेनाइटल पाउच में, किसको फेंका, इस स्पर्मेटोफोर को फेंक दिया जेनाइटल पाउच में। अब क्या होगा, स्पर्मेटोफोर की वो तीन कवरिंग थी ना, वो टूट जाएगी तीनों कवरिंग, और जो स्पर्म है ना वो कहाँ जाकर के इकट्ठे हो जाएँगे, यहाँ, यहाँ इकट्ठे हो गए एक टाइम, जब तक ओवम नहीं आ जाता तब तक मेल का काम खत्म। फिर क्या हुआ, जैसे ही यहाँ से ओवम बने ना, यहाँ से जैसे ही ओवम बने, वो जो यानी आठ यहाँ बने, आठ सोलह ओवा बने, वो सोलह के सोलह ओवा आए वेजाइना, और यहाँ पे जो पाउच ना, इतने में ये पाउच बना लेगी, यहाँ पे ओवम आ गए। जैसे यहाँ ओवम आते हैं ना, ऊपर से स्पर्म थीका से क्या आ जाते हैं, स्पर्म आ जाते हैं। उस पाउच के अंदर फर्टिलाइजेशन को ऊथीका कहते हैं, ऊथीका को बॉडी से डिस्चार्ज कर दिया जाता है। एक बार में कितने ऊथीका डिस्चार्ज करते हैं, नौ से दस, मतलब एक ऊथीका के अंदर चौदह से सोलह एग है। तो आप देख लो, एक एग है वो एक निफल स्टेज का फॉर्मेशन करेगा, मतलब एडल्ट में डेवलप हो जाएगा। तो ये डायग्राम था, ये दो से लेके छह वाले सेगमेंट में है, सिक्स वाले छह सेगमेंट में स्पर्म थीका भी है, सेवन वाले सेगमेंट में क्या है, वेजाइना वाला हिस्सा। तो ये आज की मतलब यहाँ पर कॉकरोच वाला जो टॉपिक है ना वो आपका पूरा क्लियर हो चुका है। देखो मेल वाला डायग्राम देख लो, ये लो, ये क्या है, लोब्स है ना, मतलब चार पांच छह, चार पांच छह सेगमेंट में पड़ी हुई है लोब्स। यहां देखो वॉस डिफरेंस, वॉस डिफरेंस आगे जाकर क्या बनाएगी, एक्जुलेटरी डक्ट, और एक्जुलेटरी डक्ट यहां खुल रही है जेनिटल पाउच के अंदर, है ना। ये देखो, ये एक बड़ी सी ग्लैंड पड़ी है जिसे बोलते हैं मशरूम ग्लैंड, जिसके अंदर वाली जो स्मॉल है ना, ये तो न्यूट्रिशन देने का काम करती है, और बाहर वाली जो सेल्स है वो स्पर्मेटोफोर की इनर वॉल का फॉर्मेशन करती है ना, तीन वॉल ऐसे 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 ऐसे, तो अंदर वाली का फॉर्म ये करती है। ऊपर यहाँ देखो फैली ग्लैंड पड़ी है जो इसके नीचे सारे सारे आकर के यहीं खुलेगी, फैली ग्लैंड, है ना।
एक्जुलेटरी डक्ट भी यहीं खुल रही है। तो सबसे बाहर वाला फेली ग्लैंड, बीच वाला एक्जुलेटरी ग्लैंड, अंदर वाला हिस्सा कौन बनाती है? मशरूम ग्लैंड बनाती है, है ये ना, ठीक है। देखो फिर फेलोमियर्स, ठीक है, एनल स्टाइल्स, ये सब पढ़े। ये देखो एनल, ये रहा एनल स्टाइल्स, ठीक है। इतनी बात समझ में आ गई सभी, है ना। ये दोनों डायग्राम मैंने आपको दिखा दिए, मेल और फीमेल वाला डायग्राम। वेजाइना ना इसके नीचे, sorry sorry sorry, seminal vesicles नीचे पड़ी हुई है, पीछे की साइड जो अपन को दिखाई नहीं दे रही है। देखो दिख नहीं रही ना, इसके नीचे आ गई तो कैसे दिखे ना, तो इसके नीचे की तरफ पड़ी हुई रहती है। तो ये था कॉकरोच वाला टॉपिक। एक बार है ना इसके सारे नोट्स एक साथ पढ़ लेना, क्योंकि थोड़ा सा कंफ्यूजिंग वाला, एक बार पढ़ते हैं तो हमें ध्यान में रहता है कि हाँ हाँ हमें आ जाएगा ये वाला, लेकिन ये आता नहीं है, तो आप लोग ध्यान रखना, बार बार भूल जाते हैं, हर बार पढ़ना पड़ता है इस टॉपिक को, तो एक बार देख लेना। ओके बच्चों।